Hello everyone, welcome to Swa Education. देखो, ये हमारी FSSAI स्पेशल क्लासेस होंगी जिसमें हम FSSAI से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट MCQ डिस्कस करने वाले हैं। आपका FSSAI Assistant का री एग्जाम लगा हुआ है, उसको लेकर के स्पेशली ये डिज़ाइन करी गई है, बट अपकमिंग में जो central food safety officer, technical officer, state FSO, उनके लिए भी ये क्लासेस सेम उसी तरीके से उतना ही बेनिफिशियल होगा, ठीक है। क्योंकि FSSAI जो है हर एक FSO में Technical Officer सभी जगह इंपॉर्टेंट है, तो वहाँ पर उसके हिसाब से क्लासेस जो हैं वो आपके असिस्टेंट में भी चैप्टर्स दिए गए हैं, उसके अकॉर्डिंग आप देखोगे central food safety officer, technical officer सभी में सिलेबस जो है वो FSSAI का जो मेन पोर्शन है वो कॉमन है। तो यहाँ पर इन्हीं सारी चीज़ों को हम डिस्कस करने वाले हैं आज। ये हमारी पहली क्लास है। पहली क्लास में हम कुछ MCQ डिस्कस करेंगे, उनके साथ में हम यहाँ पर देखो कुछ उससे रिलेटेड और भी कॉन्सेप्ट्स को पढ़ेंगे। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि ये हमारी पहली क्लास है, आपका जैसा फीडबैक होगा उसी के बाद में आपको next classes one by one मिलेंगी। तो अगर आपका रिस्पांस अच्छा है, इसका मतलब आपको क्लासेस अच्छी लग रही है, समझ में आ रही है, तब तो दूसरी क्लासेस हम बनाएंगे, अदरवाइज पहली क्लास ही आपकी लास्ट क्लास होगी, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करने के बाद में हम ये एक सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं जिससे आपको एग्जाम में कुछ हेल्प मिल सके। साथ ही साथ कंप्यूटर को लेकर के भी हम कुछ क्लासेस स्टार्ट करेंगे, कंप्यूटर के MCQ प्रैक्टिस, जिसके साथ में आप कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट के साथ में जो MCQ है उनको आप सॉल्व कर सको, जिससे आपको चीज़ें समझ में आए। हमसे जुड़ने के लिए आप swaeducation.com पे जा सकते हो, आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो। चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर सकते हो, जिससे आपको आने वाले समय पे कुछ भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आते हैं तो वो आप तक पहुंच सके। टाइम आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो जल्दी जल्दी सारी चीज़ों को हम डिस्कस कर लेते हैं। कुछ हम यहाँ पर इसके बैकग्राउंड की भी चीज़ें डिस्कस करेंगे, तो उनको ध्यान से समझना। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जस्ट MCQ को रीड करना मतलब नहीं है। 10-20 मिनट 25 मिनट जो भी ये क्लास होगी वहाँ पर आपको वैल्यूएबल चीज़ें मिल सकें, बस ये यहाँ पर पर्पस है main. FSSAI assistant, CFSO, technical officer किसी भी एग्जाम में, स्पेशली अभी के टाइम पे असिस्टेंट लगा हुआ है तो असिस्टेंट को टारगेट करते हुए ये चीज़ें हैं। क्वेश्चन नंबर वन हमारे सामने है कि who is the present chairperson of food authority, यानी कि FSSAI। पहली बात, फूड अथॉरिटी टर्म कहीं रिपीट होगा, यानी कि FSSAI की बात हो रही है। फूड अथॉरिटी मतलब सेंट्रल फूड अथॉरिटी, यानी कि FSSAI की बात हो रही है। कहीं पर भी अगर स्टेट फूड अथॉरिटी लिखा हुआ है यानी कि स्टेट की बात हो रही है। ऑप्शंस हमारे सामने है श्री सुधांश पंत, ठीक है, उसके बाद में देखोगे रीता टेवटिया मैडम है, थर्ड नंबर पे राजेश भूषण सर का नाम है, या फिर नन ऑफ the above. तो आपके यहाँ पर चार ऑप्शंस दिए गए हैं, उनमें से करेक्ट ऑप्शन क्या है, तो यहाँ पर इस बात को आपको समझना है। तो अभी देखो रिसेंटली कुछ टाइम पहले अगर हम देखें, लगभग एक मंथ या दो मंथ हो रहा होगा, तो अभी रिसेंटली जो है जो हमारे चेयरपर्सन है, ठीक है, वो अभी चेंज हुए हैं। तो अभी प्रेजेंट टाइम पे श्री सुधांश पंत सर हैं। पहले राजेश भूषण सर थे, बट अभी ये नहीं है, अभी कौन है, सुधांश पंत सर हैं। तो इनके बारे में आप याद रखना, ठीक है।
अब यहाँ पर देखो सबसे पहले इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ आप ध्यान रखना जिसको हम समझ लेते हैं। ये तो एक जस्ट क्वेश्चन हो गया, अभी चेंज हुआ है इस वजह से हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया चेयरपर्सन के बारे में। तो यहाँ पर देखो जब हम FSSAI की बात करते हैं, ध्यान देना FSSAI यानी कि food safety and standard authority of India, यहाँ पर दो मेन पर्सन्स होते हैं। कौन होता है? दो मेन हायर अथॉरिटी पे बैठे होते हैं, दो कैंडिडेट होते हैं, दोनों ही सीनियर आईएएस ऑफिसर्स होते हैं जो आफ्टर प्रमोशन यहाँ तक पहुंचते हैं, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज़ पता होगी कि यहाँ पर चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होते हैं एक, और एक हमारे सामने कौन होते हैं, एक हमारे सामने होते हैं कौन, चेयरपर्सन। तो यहाँ पर सबसे पहले सीईओ एक है, एक हमारे सामने कौन है, एक हमारे सामने है चेयरपर्सन, ठीक है। कौन है? चेयरपर्सन। अब यहाँ पर दोनों ही हैं, दोनों में डिफरेंस क्या है? चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो है वो एक तरीके से executive head of the FSSAI है। चेयरपर्सन जो है, जो कि अभी प्रेजेंट टाइम पे कौन है, श्री सुधांश पंत है, वो क्या है, वो यहाँ पर नॉन एग्जीक्यूटिव हेड है। Executive and non executive head दोनों में क्या डिफरेंस है? एग्जीक्यूटिव हेड का मतलब यहाँ पर यह है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो है, तो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की बात करें तो जी कमला राव सर हैं अभी इस टाइम पे, अभी उनके बारे में भी हम देखेंगे। तो यहाँ पर चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो होगा वो यहाँ पर एग्जीक्यूटिव हेड ऐसे होता है क्योंकि उसके पास में एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स ज़्यादा होती हैं। Daily to daily food safety officer या फिर डिपार्टमेंट में as a assistant, as a technical officer जो भी एम्प्लॉयज़ काम करते हैं उनको जो भी इंस्ट्रक्शंस वगैरह देने होते हैं, जब आप हम FSSAI की वेबसाइट पे जाएंगे तो वहां पर बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस होते हैं। कभी-कभी एक पर्टिकुलर ऑफिसर को कुछ इंस्ट्रक्शंस असाइन किए जाते हैं, कौन करता है? Chief executive officer. तो डेली टू डेली पूरी कंट्री में जो भी एडमिनिस्ट्रेशन हो रहा है उसका पूरा का पूरा कंट्रोल, उसके पूरी की पूरी अथॉरिटी यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस कौन देता है? चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर देता है। तो जो भी चीज़ें होती हैं एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड वो इनके पास में पावर्स होती हैं। चेयरपर्सन अगर हम यहाँ पर बात करें तो चेयरपर्सन एक तरीके से क्या है, ये नॉन एग्जीक्यूटिव हेड है। और अगर हम देखें FSSAI में सबसे टॉप पे अगर कोई है तो वो चेयरपर्सन है। हम ये अगर दोनों ही मतलब देखा जाए लगभग दोनों का अच्छा क्वालिफिकेशंस होता है, दोनों ही सीनियर आईएएस ऑफिसर्स होते हैं, बट चेयरपर्सन उनसे ऊपर होता है तब भी। तो चेयरपर्सन के पास में कुछ अदर रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं। अदर रिस्पॉन्सिबिलिटीज की जैसे कि बात करें जो मिनिस्ट्री से रिलेटेड जो भी काम होता है, जैसे ministry of health and family welfare हो गया उनके बीच में, और यहाँ पर जो ministry of health and family welfare के जो चीफ सेक्रेटरी होते हैं, उसके बाद में जो FSSAI के चेयरपर्सन होते हैं, इनके बीच में एक बॉन्डिंग, एक रिलेशन होता है। तो जो भी चीज़ें होती हैं वो आपस में रिलेट करके चलते हैं। तो ये एक तरीके से नॉन एग्जीक्यूटिव हेड होते हैं, इनका भी काम होता है। तो ये बेसिकली चेयरपर्सन जो होता है जो एक तरीके से फूड साइंस बैकग्राउंड से होता है, ये भी क्वेश्चन कभी कभी पूछ लिया जाता है। इनका बैकग्राउंड जरूरी है कि इनको फूड साइंस में एक अच्छा नॉलेज होना चाहिए, बट चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के केस में ऐसा नहीं होता है कि ये इनका बैकग्राउंड फूड साइंस से होता है। तो ये आईएएस ऑफिसर्स होते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि ये इनके पास में एडमिनिस्ट्रेशन का तो एक्सपीरियंस होता ही है, बट कोई ज़रूरी नहीं है कि ये फूड साइंस बैकग्राउंड से हो। बट चेयरपर्सन के केस में ऐसा देखा जाता है कि जो भी आईएएस ऑफिसर यहाँ पर चेयरपर्सन बनना है उसका बैकग्राउंड फूड में होना चाहिए, फूड में उनका बैकग्राउंड होना चाहिए, उनको फूड साइंस का अच्छा नॉलेज होना चाहिए। तो ये चीज़ हो गई यहाँ पे जो क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया श्री सुधांश पंत जो हैं वो अभी के टाइम पे कौन है, chief executive sorry chairperson of the FSSAI हैं। उसके बाद में यहाँ पर प्रेजेंट में ये हैं और चेयरपर्सन ऑफ द FSSAI हैं। अब यहाँ पर श्री गांजी कमला वी राव, ठीक है, ये हमारे चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं, यानी कि CEO of the FSSAI at present. ठीक है, तो आपके एग्जाम तक कोई भी चेंज नहीं होने वाला, यही डेटा रहेगा। सबसे इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आएगा नहीं, बस याद रखना। अगर हम देखते हैं यहाँ पर मिस्टर पी आई सरवाथन सर जो हैं वो हमारे फर्स्ट यहाँ पर क्या है, वो यहाँ पर फर्स्ट सीईओ फर्स्ट चेयरपर्सन है। ठीक है, फर्स्ट चेयरपर्सन है, first chairperson of the FSSAI है। तो ये एक तरीके से ये भी सीनियर आईएएस ऑफिसर हैं, ये हिमाचल प्रदेश कैडर के आईएएस ऑफिसर थे। तो यहाँ पर इन्होंने ज्वाइन किया था 2008 में। FSSAI का फॉर्मेशन कब होता है? FSSAI का फॉर्मेशन कब होता है? फॉर्मेशन होता है 2008 में। अब इसको हम और डिटेल में समझेंगे। 2008 में इसका फॉर्मेशन होता है। तो फर्स्ट टाइम जो चेयरपर्सन बनते हैं यहाँ पर कौन बनता है? फर्स्ट टाइम जो भी चेयरपर्सन बनते हैं वो यहाँ पर बनते हैं पी आई सरवाथन। तो I hope आपको ये चीज़ यहाँ पर पता होनी चाहिए। ठीक है, तो इसके पहले यहाँ पर और भी चेयरपर्सन्स हैं, बट हमें उतना याद रखने की ज़रूरत नहीं। जैसे इसके पहले राजेश भूषण सर थे, उसके पहले भी और थे, तो वो चीज़ आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं, बस इतना आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने आता है कि जो फूड अथॉरिटी है यानी कि FSSAI है, FSSAI का headquarters of the food authority कहाँ पर लोकेटेड है? तो ऑप्शंस दिए गए हैं मुंबई, न्यू दिल्ली, हैदराबाद और नोएडा। ये हेडक्वार्टर ना होकर के हेडक्वार्टर्स होता है, तो बात ध्यान रखना। कभी कभी बहुत सारे लोग कहते हैं कि यहाँ पर हेडक्वार्टर्स हम मेंशन करते हैं तो क्या वहाँ पर बहुत सारे हेडक्वार्टर्स हैं? ऐसा नहीं है, हेडक्वार्टर को हमेशा हेडक्वार्टर्स लिखते हैं, ये बात ध्यान रखना। ठीक है, तो यहाँ पर मुंबई और न्यू दिल्ली, तो यहाँ पर न्यू दिल्ली जो है वो यहाँ पर क्या है, वो यहाँ पर इसका हेडक्वार्टर्स है। अब देखो पीछे की कुछ कहानी समझो कि होती क्या है चीज़ें। ये ऑर्गेनाइजेशन का जो एस्टैब्लिशमेंट होता है जिससे आपको क्लासेस को समझने में और चीज़ों को करने में सबसे आसान चीज़ें समझ में आएंगी। ये पूरा का पूरा जहां पर आप जॉब लगेगी आपकी एज अ असिस्टेंट, जहां पर आप काम करोगे तो वहां पर पूरा का पूरा वो जो एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको हम FSSAI बोलते हैं, उसका काम क्या है, फूड की सेफ्टी और स्टैंडर्ड्स को लेकर काम करना। कहानी शुरू होती है जब हम 1947 में क्या होते हैं, हम इंडिपेंडेंट होते हैं। 1947 में जब हम इंडिपेंडेंट होते हैं उसके बाद में पार्लियामेंट वगैरह बनता है, क्योंकि कोई भी लॉ वगैरह बनाने के लिए पार्लियामेंट की ज़रूरत होती है। लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति और ये सब चीज़ें होनी चाहिए, तब हम कोई प्रॉपर मैनर में ऑफिशियली कोई भी लॉ बना सकते हैं अपनी कंट्री में। तो 1954 में एक सबसे पहले हम एक बनाते हैं क्या, PFA। इसको क्या बोलते हैं, PFA, prevention of food adulteration act हमारे पास में आता है। होता क्या है कि जब एक्टिविटीज़ हमें देखने को मिलती है, पहले तो ये भी नहीं था कि इसको लेकर के ऐसा कोई लॉ होना चाहिए। सबसे पहले जब आप देखोगे कि जब हम इंडिपेंडेंट हुए थे उस टाइम पे सबसे पहली प्रायोरिटी यही थी कि हमें दो टाइम तीन टाइम का खाना मिल जाए, वही बड़ी बात है। हमारी इतनी ज़्यादा फूड क्राइसिस हमें देखने को मिलती है अगर पीछे हम जाते हैं साठ सत्तर साल पहले। तो उसके बाद में क्या चीज़ें होती हैं, धीरे धीरे चीज़ें जब आगे बढ़ती हैं तो हमें समझ में आता है कि अडल्ट्रेशन को रोकना बहुत ज़रूरी है।
अडल्ट्रेशन को रोकना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो फूड में मिलावट हो रही है उसकी वजह से बहुत सारा क्या हो रहा है, बहुत सारे हेल्थ रिस्क हमें देखने को मिल रहे हैं। तो सबसे पहली प्रायोरिटी ये निकल करके आई कि फूड के अडल्ट्रेशन को रोका जाए। इसमें सबसे ज़्यादा अडल्ट्रेशन जो होता था वो मिल्क वगैरह में ही होता था। तो इस तरीके के अडल्ट्रेशन को रोकने के लिए एक लॉ बनाया गया, prevention of food adulteration act 1954 में आया एंड 1955 में ये पूरी तरीके से इफेक्टिव हो जाता है, यानी कि फोर्स में आ जाता है। उसके बाद में इसके बीच में बहुत सारे, जैसे कि ऑयल के लिए हो गया, फिर आप देखोगे जैसे मिल्क के लिए हो गया, फ्रूट के लिए हो गया, मीट के लिए हो गया, वेजिटेबल्स के लिए हो गया, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मल्टीपल टाइप्स ऑफ क्या आते हैं हमारे सामने, multiple types of food law हमें देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, इन सारे फूड लॉज के साथ में एक प्रॉब्लम थी। आप समझो कि कोई भी फूड का बिजनेस अगर कर रहा है, ठीक है, इंडिया में कोई भी फूड का बिजनेस कर रहा है, तो उसके सामने एक प्रॉब्लम ये थी कि अगर उसके पास में multiple type of food commodities हैं तो multiple types of food law के साथ में multiple types of food commodities को मैनेज करना थोड़ा मुश्किल था। गवर्नमेंट के लिए भी मुश्किल था और जो फूड का बिजनेस कर रहे थे फूड बिजनेस ऑपरेटर्स, उनके लिए भी मुश्किल था। तो यहाँ पर एक लैक ऑफ यूनिफॉर्मिटी हमें देखने को मिलती है। भाई देखा गया कि इतने सारे लॉ को संभालना, क्योंकि हर एक लॉ में एक ऑफिसर्स को अपॉइंट करना पड़ेगा कि वो उस लॉ को इन्फोर्स करें, तो गवर्नमेंट का खर्चा भी बढ़ रहा है, फूड बिजनेस ऑपरेटर्स की सरदर्दी भी बढ़ रही है, जो भी असिस्टेंट वगैरह डिपार्टमेंट्स होते हैं उनको रिकॉर्ड्स वगैरह मेंटेन करने में भी बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती थी। तो ये सोचा गया कि भाई कुछ ऐसा यूनिफॉर्म मैनर का होना चाहिए कि एक सिंगल फूड लॉ हो हमारी कंट्री में, जिसके बेसिस पे सारी चीज़ें चल सकें। तो सिंगल फूड लॉ की जो एक तरीके से गवर्नमेंट ने जब सोचा तो ज़रूरत हमें महसूस हुई। 2005 में इन्होंने बोला कि भाई एक काम करते हैं, इसको लेकर के थोड़ा डिस्कशन करते हैं। तो 2005 में सबसे पहले इसको लेकर के बिल आता है, और डिटेल में हम क्लासेस में पढ़ते हैं, बट यहाँ पर एमसीक्यू है, जस्ट आप देख लो। बिल में हम बात करते हैं 2005 में, 2006 में ये चीज़ें बन के तैयार होती हैं और एक्ट आ जाता है। क्या होता है सबसे पहले चीज़ें, सबसे पहले कोई भी लॉ बनाने के लिए हमें लोकसभा या राज्यसभा में करना होता है। तो सबसे पहले हमारी कोशिश ये रहती है कि हम किसी में भी करें, उससे मतलब नहीं है। एक हो गया लोकसभा और एक हमारे सामने हो गया राज्यसभा और एक हमारे सामने प्रेसिडेंट हो गए। तो सबसे पहले अगर हमने लोकसभा में रखा, उसके बाद में हमने राज्यसभा में पास कराया, जब ये यहाँ से पास हो गया तो ये प्रेसिडेंट के पास में गया। प्रेसिडेंट ने बोला हाँ भाई सब कुछ ठीक है, देश के हित में है सारी चीज़ें, हम भी इस पर साइन कर देते हैं। जब वो इस पर साइन कर देते हैं तो ये क्या बन जाता है, तब ये बन जाता है एक्ट। और ये कब होता है, तो ये कब होता है आपका, ये आपका होता है ट्वेंटी थर्ड अगस्त, ट्वेंटी थर्ड अगस्त 2006। इस डेट को क्या होता है, हमारे राष्ट्रपति जो है वो सिग्नेचर कर देते हैं। नेक्स्ट डे ट्वेंटी फोर्थ अगस्त को क्या होता है, ट्वेंटी फोर्थ अगस्त 2006 को क्या होता है, इसको गैजेट ऑफ इंडिया में नोटिफाई कर दिया जाता है, ठीक है। तो इस डेट से हमारा पूरा का पूरा जो फूड लॉ है वो एक्टिव हो जाता है, यानी कि पूरी तरीके से इन्फोर्स हो जाता है, जम्मू कश्मीर को छोड़ करके उस टाइम पे, बाकी अभी के टाइम पे पूरी कंट्री में ये इंप्लीमेंट होता है। यहाँ पर आपको एक बात और ध्यान रखनी है, क्या ध्यान रखना है, इस पूरे एक्ट को क्या नाम दिया गया, फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड एक्ट 2006, ठीक है। इसी के बेसिस पे चीज़ें आगे बनना स्टार्ट होती हैं।
ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया। तो FSSAI का हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में है। न्यू दिल्ली में होने के साथ साथ प्रेजेंट टाइम पे FSSAI के कुछ और ऑफिसेज भी हैं। FSSAI जितने चाहे उतने रीजनल ऑफिसर्स बना सकता है, जितने चाहे इंपोर्ट ऑफिसर्स बना सकता है। ये पावर्स उसको food safety and standard act से मिलती हैं। जो हमारा एक्ट अभी बन के तैयार हुआ वहाँ से FSSAI को कुछ पावर्स मिलना स्टार्ट होती हैं और वो जितने चाहे उतने ऑफिसर्स को एस्टैब्लिश कर सकता है। तो यहाँ पर FSSAI जो है वो यहाँ पर अपना हेडक्वार्टर्स बनाता है। हेडक्वार्टर्स के साथ साथ एट प्रेजेंट प्रेजेंट टाइम पे FSSAI के पास में चार यहाँ पर रीजनल ऑफिसेस हैं। एक रीजनल ऑफिस हमारा कोलकाता में है, एक रीजनल ऑफिस हमारा मुंबई में है, एक हमारा दिल्ली एनसीआर में है जो गाजियाबाद रीजन में है, और उसके बाद में एक चेन्नई में है। इसके साथ ही साथ एक यहाँ पर पहले था कोची में, ठीक है, उसको यहाँ पर चेन्नई वाले में मर्ज कर दिया गया। कोलकाता के साथ में एक आपका आता है गुवाहाटी वाला, ठीक है, गुवाहाटी वाला आता है, उसको भी यहाँ पर कोलकाता के साथ में मर्ज कर दिया गया। तो यहाँ पर गुवाहाटी एक था, गुवाहाटी के साथ में कोलकाता था, कोलकाता वाला ही अभी है एक मेन और गुवाहाटी वाला नहीं है। यहाँ पर कोची वाला जो था वो चेन्नई से ही अभी मैनेज होगा। तो I hope ये चीज़ आपको समझ में आई। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है। अब यहाँ पर यही क्वेश्चन निकल करके आता है। देखो फूड लॉ हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, फूड लॉ नहीं समझोगे तो ये जो इस्टेब्लिशमेंट वगैरह है ये चीज़ें नहीं समझ में आएंगी। FSSAI was established in, तो food safety and standard authority of India का एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ था, यानी कि बेसिकली इसका फॉर्मेशन कब हुआ था? 2005 में हुआ, 6 में हुआ, 7 में हुआ या 8 में हुआ? तो यहाँ पर 8 में इसका फॉर्मेशन होता है। 2005 में हमने देखा एक बिल पास होता है, ठीक है। 2006 में हमने देखा एक्ट बन के तैयार होता है, 7 में कुछ खास होता नहीं है, 8 में आकर के यहाँ पर FSSAI का फॉर्मेशन हो जाता है। Food safety and standard act 2006 का जब हम पढ़ेंगे तो वहाँ पर टोटल नंबर ऑफ सेक्शंस हमें देखने को मिलते हैं 101। उसका जब हम बात करते हैं यहाँ पर सेक्शन नंबर 04, सेक्शन नंबर 04 बताता है कि हम एक ऐसे ऑर्गेनाइजेशन का एस्टैब्लिशमेंट करेंगे जो फूड की सेफ्टी और स्टैंडर्ड्स को लेकर के काम करेगा। देखो पीछे जितने भी लॉ बने थे पहले, वहाँ पर कहीं भी फूड की सेफ्टी और स्टैंडर्ड्स को लेकर के कोई बात नहीं करी जा रही थी। तो यहाँ पर ये हमारा सेक्शन नंबर 4 जो है food safety and standard act में, यहाँ पर ये बात लिखी गई कि एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन बनाया जाएगा जो पूरा का पूरा जो फूड सेफ्टी का इकोसिस्टम है उसको मेंटेन करेगा, ऑफिसर्स का अपॉइंटमेंट वगैरह करेगा, उनको टाइम टू टाइम उनकी क्या क्या ड्यूटीज़ हैं उसके बारे में बताएगा। तो उसका नाम इसी वजह से देखो यहाँ पर क्या रखा गया, FSSAI। पहला जो एक्ट था उसका नाम था food safety and standard act 2006। दो टर्म्स है, सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड, तो यहाँ पर भी टर्म निकल करके आता है सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड। तो ये दो एस जो हैं, ये जो दो एस है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो तभी FSSAI अपने नाम को ही जस्टिफाई करने में लगा रहता है कि उसका मेन काम यही है कि फूड की सेफ्टी और स्टैंडर्ड्स को लेकर के काम करना। तो फूड की सेफ्टी के लिए वो नंबर ऑफ चीज़ें करता है, नंबर ऑफ इनिशिएटिव्स लेकर के आता है और स्टैंडर्ड्स को मेंटेन करने के लिए नंबर ऑफ रेगुलेशंस बनाए गए हैं। तो ये सब चीज़ें क्या है, FSSAI अपने नाम को जस्टिफाई करता है कि हाँ भाई जो मेरा नाम है वही मेरा काम है, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है।
उसके बाद में चीज़ें जब आगे बढ़ती हैं तो जैसा कि मैंने आपको बताया 2008 में स्टैब्लिश हुआ FSSAI। उसके बाद में FSSAI जो प्रॉपर काम करना स्टार्ट होता है, कोई अगर आपसे ये पूछता है कि FSSAI पूरी तरीके से कब वर्क करना स्टार्ट होता है, तो वो स्टार्ट होता है 2011 में। देखो होती क्या है चीज़ें, मैं आपको बताता हूँ कि जैसे कि 2006 वाला एक्ट बना, उस एक्ट में बोला गया कि ये जो चीज़ें मेंशन करी गई हैं इनको ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट करने के लिए, पूरा का पूरा इकोसिस्टम मेंटेन करने के लिए हमें एक ऑर्गेनाइजेशन की ज़रूरत होगी कि जो प्रॉपर तरीके से इस चीज़ों को मेंटेन करेगा। वो ऑर्गेनाइजेशन आया FSSAI। अब FSSAI बोलता है कि भाई मुझे ग्राउंड लेवल पे काम करने के लिए मेरे पास में क्या होनी चाहिए, मेरे पास में कुछ पावर्स होनी चाहिए। अब वो पावर्स कैसी, यानी कि रेगुलेट करने के लिए कुछ रेगुलेशंस होने चाहिए चीज़ों को रेगुलेट करने के लिए। तभी 2011 में नंबर ऑफ रेगुलेशंस बनते हैं जिनको हम FSSR 2011 बोलते हैं। उसके बाद में बहुत सारे रेगुलेशन अभी तक बने, food safety and standard regulation 2011। तो 2011 में जब रेगुलेशंस बनना बनकर तैयार हो जाते हैं तो यहाँ पर क्या होता है कि FSSAI पूरी तरीके से वर्किंग में आता है। सबसे पहला जो रेगुलेशन बनता है वो बनता है regulation for licensing and registration, ठीक है, food safety and standard regulation for licensing and registration, ठीक है। उसके बाद में देखो एक क्वेश्चन है, question number four. Question number four है which is the present ministry of food safety and standard authority of India. Options दिए गए हैं ministry of food processing, ministry of health and family welfare, ministry of agriculture and farmer welfare, none of the above. तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर देखो पहला वाला तो हो नहीं सकता है क्योंकि ministry of food processing, food processing अलग है, फूड की सेफ्टी और सेफ्टी और स्टैंडर्ड्स अलग है। But ministry of health and family welfare, जब हम हेल्थ की बात करते हैं तो फूड की सेफ्टी जब वहाँ पे आती है तो वहाँ पे हेल्थ रिलेट हो जाती है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ये ministry of agriculture and farmer welfare होगा नहीं, ठीक है। उसके बाद में नन ऑफ the above. तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? Ministry of health and family welfare. देखो एक बात ध्यान रखना, 2005 में 2005 में जब बिल आया था उस टाइम पे जो काम दिया गया था वो मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग को दिया गया था। मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग को दिया गया था कि ये बिल वगैरह बनाना और ये सारी चीज़ें। बट जब ये बन के तैयार हुआ तो ये सारा का सारा जो पूरा का पूरा काम है वो किसको सौंप दिया गया? Ministry of health and family welfare को। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा पेरेंट मिनिस्ट्री कौन है, तो ministry of health and family welfare correct option आपका होगा। तो यहाँ पर ये बात समझ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे सामने आता है। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे सामने ये आता है कि chairperson of the food authority, chairperson of the food authority, chairperson of the food authority should be well versed in the field of.
इंजीनियरिंग की फील्ड में वेल वर्स्ड होने चाहिए कौन चेयरपर्सन, या फिर सोशल साइंस में, या फिर फूड साइंस में, या फिर मेडिसिन की फील्ड में। तो जैसा कि ऑलरेडी स्टार्टिंग में हमने इसको लेकर बात करी थी, जो भी हमारे चेयरपर्सन होते हैं उनका इस बात का अश्योर होना जरूरी है कि उनको फूड साइंस का नॉलेज होना जरूरी है, ठीक है, क्योंकि वो इंडिया की एक टॉप मोस्ट अथॉरिटी पे बैठे हुए हैं। आप ये कह सकते हो कि पूरी की पूरी कंट्री में फूड सेफ्टी को लेकर के FSSAI एक बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है। इतना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है कि अगर इंटरनेशनल लेवल पे भी कंट्री को रिप्रेजेंट करना होता है तो FSSAI करता है। कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन में जब रिप्रेजेंट करना होता है तो FSSAI करता है। तो इस वजह से FSSAI जो है वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, और वहाँ पर जो टॉप मोस्ट पोस्ट पे जो हेड बैठे हुए हैं चेयरपर्सन वो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो उनके केस में उनको फूड साइंस का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो इसको लेकर के गवर्नमेंट ने बोला भी है, जो हमारा लॉ बना है उस लॉ में देखो लिखा गया है कि as per the food safety and standard act, जब भी आप FSSAI को पढ़ोगे, FSSAI को समझोगे, वहाँ पर लाइन बाय लाइन बहुत जगह पे food safety and standard act का नाम यूज होगा। As per food safety and standard act 2006, as per food safety and standard act 2006। तो इस वजह से एक्ट 2006 समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चंस आपके असिस्टेंट में भी इससे डायरेक्टली पूछे गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस बात को आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर अगर हम समझें तो यहाँ पर लिखा गया है कि the chairperson shall be appointed by the central government. तो सेंट्रल गवर्नमेंट इनका अपॉइंटमेंट करेगी from amongst the person of eminence in the field of eminence in the field of food science. Food science में उनको अच्छा नॉलेज होना चाहिए। From amongst the person from the administration, साथ में ये भी कंडीशन है कि एडमिनिस्ट्रेशन, अब एडमिनिस्ट्रेशन कहाँ से आएगा, वो आईएएस ऑफिसर्स होंगे। Who have been associated with the subject and is either holding or has held the position of the not below the rank of secretary to the government of India. तो यानी कहने का मतलब ये है कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में सेक्रेटरी की रैंक होती है उसके इक्विवेलेंट होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर यही लिखा गया है has held the position not below the rank of secretary, यानी कि मिनिमम सेक्रेटरी रैंक के जो अधिकारी होंगे, ऑफिसर्स होंगे, उन्हीं को यहाँ पे एज अ चेयरपर्सन अपॉइंट किया जाएगा। ये उनका बेसिक क्वालिफिकेशन है। तो यानी कि काफ़ी सीनियर होते हैं, स्टार्टिंग उनका करियर होता है, यूपीएससी क्लियर करते हैं, आईएएस बनते हैं, आईएएस बनने के बाद में उसका उनका डिफरेंट डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स में वो काम करते हैं, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर बनते हैं, उसके बाद में प्रमोट होकर के एडिशनल सेक्रेटरी, ज्वाइंट सेक्रेटरी, उसके बाद में सेक्रेटरी वगैरह बनते हैं, तब जाकर के कहीं इनको इस पोस्ट पे बैठने का मौका मिलता है, ठीक है। तो ये एक बेसिक क्वालिफिकेशन होती है उनके लिए। उसके बाद में देखो हमारे सामने आता है question number six. Question number six हमारे सामने ये कहता है कि what is the basic purpose of establishing food standards. Food standards जो हैं, जब हम बात करते हैं तो फूड स्टैंडर्ड्स को एस्टैब्लिश करने का बेसिक पर्पस क्या है। ऑप्शन नंबर ए है assure the quality of agriculture product in India, ठीक है, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हैं उनकी क्वालिटी को एश्योर करना।
To achieve the food security for all, या फिर protection of public health and risk promoting fair trade in food, या फिर नन ऑफ द अबव। तो आपको क्या लगता है, आपको क्या लगता है? तो ऑप्शन नंबर ए अगर हम देखें, assure the quality of agriculture product in India, गलत है। तो ये हमारा काम नहीं है कि जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हैं उनकी क्वालिटी को हम एश्योर करें, ठीक है, ये यहाँ पर स्टैंडर्ड्स का काम नहीं है, ठीक है। To achieve food security for all, बिल्कुल भी नहीं, तो इसको लेकर के हमारा काम नहीं है। ये कुछ हद तक जो एफसीआई है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, उसका काम होता है, वो एक तरीके से इन चीज़ों को करते हैं। हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट है, यानी कि यहाँ पर FSSAI का अगर नाम देखें, protection of public health and risk, public health है उसका एक तरीके से उसको प्रोटेक्ट करना, उसको किस वजह, किस तरीके से प्रोटेक्ट करना, जो पब्लिक हेल्थ होती है उसको लेकर के जो भी रिस्क वगैरह होते हैं उनसे प्रोटेक्ट करना। उनसे कैसे हम प्रोटेक्ट करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फूड सेफ्टी को लेकर के अवेयर करना, promoting fair trade in fruit food. अब फेयर ट्रेड का मतलब यहाँ पर क्या है, जब भी हम कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन को पढ़ते हैं वहाँ से ये कॉन्सेप्ट निकल करके आता है कि फेयर ट्रेड होना चाहिए किसी भी नेशन में। फेयर ट्रेड का मतलब ये है कि जो भी हमने लॉज बनाए हैं, जो भी हमने स्टैंडर्ड्स बनाए हैं, वो सबके लिए कॉमन होने चाहिए। चाहे आप नॉर्थ रीजन में कोई बिजनेस कर रहा है, चाहे कोई साउथ रीजन में कर रहा है, कोई केरला में है, कोई दिल्ली में है, कोई अरुणाचल प्रदेश में है, कोई पंजाब में है, कहीं भी है, तो जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस जो बनाए गए हैं वो सबके लिए कॉमन होने चाहिए। यहाँ पर यानी कि एक तरीके से ट्रेड जो है वो फेयर नेचर का होना चाहिए, उसमें किसी भी तरीके की एक तरीके से डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, पूरी की पूरी तरीके से ट्रांसपेरेंसी हमें देखने को मिले, ठीक है। तो food standards and related text aim at protecting consumers health and ensuring fair practices in the food trade. ये जो स्टेटमेंट आपको दिख रहा है ये इंटरनेशनल लेवल पे ये स्टेटमेंट फॉलो होता है। इंटरनेशनल लेवल पे जो फूड लॉ काम करता है वहाँ का ये स्टेटमेंट निकल करके आता है कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन का, उसी को हमारी कंट्री में FSSAI भी इम्प्लीमेंट करता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। Protecting consumers health and ensuring fair practices in food trade, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन हमारे सामने यह निकल करके आता है। क्वेश्चन नंबर सेवन में ये कह रहा है कि साइंटिफिक कमिटी जो है कंप्राइजेस, आपने साइंटिफिक कमिटी वगैरह के बारे में जब आप food safety and standard act 2006 पढ़ोगे, जब ये 2006 वाला जब आप एक्ट पढ़ोगे तो वहाँ पर आप जब चैप्टर नंबर टू पढ़ोगे जो कि डायरेक्टली FSSAI के बारे में डील करता है, तो वहाँ पर आपको ये सब पढ़ने को मिलेगा scientific committee and scientific panel के बारे में। ऑलरेडी इनके बारे में अपनी क्लासेस में डिस्कस कर चुके हैं। कुछ भी अगर आपको नहीं समझ में आता तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि अगर आप उन क्लासेस को देखोगे एप्लीकेशन पे आपको मिल जाएंगी, तो आपको प्रॉपर मैनर में चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। साइंटिफिक कमिटी जो होता है उसमें कौन कौन से मेंबर्स होते हैं, कंप्राइजेस कौन कौन से मेंबर्स होते हैं और वो कहाँ से होते हैं, यही बेसिकली पूछना चाह रहा है। तो all members of the scientific panel and Chairperson of the scientific panel. पहला ये बोल रहा है कि जो साइंटिफिक कमिटी है, साइंटिफिक पैनल दोनों में डिफरेंस है। Scientific committee comprises all member of the scientific panel and chairperson of the scientific panel. Option number two है chairperson of all scientific panel and six independent members, या फिर all member of the scientific panel and six independent member, या फिर all chairperson of the scientific panel. थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो गया ना, अगर आपने पढ़ा होगा तो आप कर ले जाओगे। ऑप्शन नंबर पहला हमारा गलत है। All member of scientific panel जो होते हैं वो साइंटिफिक कमेटी में नहीं होते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी है chairperson of the all scientific panel and six independent member, ये हमारा करेक्ट है। यानी कि जो साइंटिफिक कमेटी बनती है उसके साथ ही साथ जो साइंटिफिक पैनल होते हैं, साइंटिफिक पैनल जो होते हैं, अब क्या होता है जैसे कि फूड में डिफरेंट एडिटिव हो गया, टॉक्सिन्स हो गया, कंटामिनेंट्स हो गया, इनको लेकर के डिफरेंट डिफरेंट पैनल है। वो पैनल क्या करते हैं, स्टैंडर्ड्स बनाते हैं। तो जो डिफरेंट डिफरेंट पैनल होंगे, अब पैनल अभी के टाइम पे 21 पैनल है, क्या हो सकता है कि इन फ्यूचर FSSAI चाहे तो नंबर ऑफ पैनल्स बढ़ा सकता है, बना सकता है, ठीक है। तो कौन कौन से पैनल है ये सब क्लासेस में हमने पढ़ा है। तो यहाँ पर chairperson of the all scientific panel, तो जितने साइंटिफिक पैनल हैं उन सारे पैनल में हर पैनल का एक चेयरपर्सन होगा, तो वो chairperson and six independent member, यानी कि अलग से सिक्स मेंबर होंगे जिनका इस साइंटिफिक पैनल से कोई लेना देना नहीं होगा। तो यहाँ पर ये हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ये भी गलत हो जाएगा और ये भी गलत हो जाएगा, तो बी हमारा करेक्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर यही लिखा गया है कि chairperson of all scientific panel साथ ही साथ सिक्स इंडिपेंडेंट मेंबर जो है वो करेक्ट होगा। अब यहाँ पर एक बात समझो, यहाँ पर थोड़ा सा दिया गया है किसको लेकर के, साइंटिफिक कमेटी को लेकर के। यहाँ पर लिखा गया फूड अथॉरिटी यानी कि FSSAI shall constitute scientific committee which shall consist of the chairperson of the scientific panel and six independent scientific expert not belonging or affiliated to the any scientific panel. जो सिक्स इंडिपेंडेंट होंगे वो किसी भी तरीके से रिलेशन नहीं रखते होंगे साइंटिफिक पैनल से। Scientific committee shall be responsible for the providing the scientific opinion. अब ये जो साइंटिफिक कमिटी है इसका क्या काम है, ये साइंटिफिक ओपिनियन प्रोवाइड करेंगे किसको, टू द फूड अथॉरिटी, ठीक है। FSSAI जब भी कोई काम करेगा, जब भी कोई स्टैंडर्ड्स बनाएगा तो उस टाइम पे उसको कुछ एडवाइस की ज़रूरत होगी। तो साइंटिफिक कमिटी में बहुत पढ़े लिखे मतलब बैकग्राउंड से लोग होते हैं, कुछ साइंटिस्ट होते हैं, रिसर्च स्कॉलर्स वगैरह होते हैं, वो वहाँ पर एंटर करते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली उनका पूरा साइंस बेस्ड बैकग्राउंड होता है, उनको बहुत अच्छा नॉलेज होता है, जिन्होंने बहुत अच्छे से रिसर्च करी हुई है, ठीक है। तो वो लोग यहाँ पर होते हैं पूरी की पूरी टीम में। तो वो लोग यहाँ पर FSSAI को क्या करते हैं, अपने एक तरीके से क्या करते हैं, अपने ओपिनियंस प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। And shall have the power where necessary और ऑर्गेनाइजिंग पब्लिक हियरिंग। अगर उनको कहीं पे लगता है कुछ ज़रूरत महसूस होती है किसी चीज़ को लेकर के, अगर बहुत बहुत क्रिटिकल इशू है, तो वहाँ पर वो पब्लिक हियरिंग भी क्या कर सकते हैं, ऑर्गेनाइज कर सकते हैं।
Scientific committee shall be responsible for the general coordination necessary to ensure the consistency of the scientific opinion procedure and in particularly with regards to the adoption of the working procedure and harmonization of the working method of the scientific panel. अब आप यहाँ पे समझो, ये जो स्टेटमेंट दिया है यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है, बनते भी हैं, पिछले पेपर्स में आप देखोगे बनते हैं। साइंटिफिक कमेटी के पास में और और क्या है, ये इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जनरल कोऑर्डिनेशन देखने को मिलता है necessary to ensure the consistency of the scientific opinion procedure and the particular with regard to the adoption of the working procedure and harmonization of the working method of the scientific panel. तो साइंटिफिक पैनल जो भी काम करते हैं, जो भी चीज़ें इनको लेकर के करी जाती हैं, उसमें एक तरीके से हार्मोनाइजेशन मेंटेन रहे, ठीक है, प्रॉपर मैनर में चीज़ें चलती रहें, लोग आपस में जो भी काम कर रहे हैं उसमें एक कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, तभी तो पता चले एक कमेटी पैनल कुछ और कर रहा है, एक पैनल कुछ और कर रहा है, वो बोल रहे हैं आप अपने अकॉर्डिंग करो, हम अपने अकॉर्डिंग करेंगे, ऐसे कोई ऑर्गेनाइजेशन आगे नहीं बढ़ सकता। हमें चाहिए टीम वर्क। तो टीम वर्क और टीम वर्क तभी काम करेगा जब टीम सारी की सारी टीम मिलकर के आपस में काम करेंगे। एक टीम के अंदर जो मेंबर है वो अच्छे से काम करें, डिफरेंट डिफरेंट पैनल या फिर टीम से वो मिलकर के एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए अच्छे से काम करें, तो प्रॉपर हार्मोनाइजेशन होना चाहिए, प्रॉपर कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। तो ये कौन करेगा? साइंटिफिक कमिटी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। उसके बाद में लिखा गया है the scientific committee shall provide opinion on multi sectoral issue falling within the competence of more than one scientific panel and on issue which do not fall within the competence of the any of the scientific panel. अब क्या हुआ कि साइंटिफिक पैनल बना दिए गए, बट प्रॉब्लम अगर कुछ आती है, कोई इशू क्रिएट होता है इंडिया में, कोई नया इशू आ जाता है किसी भी आर्टिकल ऑफ फूड को लेकर के, कुछ स्टैंडर्ड्स को लेकर के कुछ भी आ जाता है, तो अगर उस केस में चीज़ें हैं, अब उसके लिए अगर साइंटिफिक पैनल नहीं अवेलेबल है, उसके लिए पैनल नहीं तो अवेलेबल है, तो साइंटिफिक कमिटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनेगी। वो क्या करेंगे, वो यहाँ पर उन सारे इश्यूज को रिजॉल्व करने में वो चाहेंगे तो कोई पैनल उस समय कोई टीम वगैरह बना सकते हैं, ठीक है, लोगों को कलेक्ट करके एक कमेटी बना दिया, तो उनके ऊपर डिपेंड करता है वो कैसे यहाँ पर किसी भी तरीके से मल्टी सेक्टोरल जो इश्यूज होते हैं, जो एक तरीके से किसी भी साइंटिफिक पैनल के जुरिस्डिक्शन में नहीं आते हैं, उनको यहाँ पर ये रिजॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो साइंटिफिक कमेटी के पास में बहुत सारी अथॉरिटीज़ हमें देखने को मिलती हैं। उसके बाद में हमारे सामने आता है क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन नंबर एट में क्या पूछ रहा है, देखो क्वेश्चन नंबर एट में हमारे सामने पूछ रहा है कि what is the role of scientific committee. Directly यहाँ पर रोल पूछे जा रहे हैं साइंटिफिक कमिटी की, तो थोड़ा बहुत हमने जो पीछे पढ़ा उससे आपको यहाँ पर आइडिया लग जाना चाहिए। ऑप्शंस दिए गए हैं हमारे सामने, providing opinion to food authority on enforcement of act and regulation, ठीक है। दूसरा ऑप्शन हमारे सामने है make rules for implementation of act and regulation.
ऑप्शन नंबर सी हमारे सामने क्या है, providing consistent opinion to the food authority while harmonising working method of scientific panel. तो आपको यहाँ पर क्या लगता है? तो यहाँ पर अगर आप देखो तो ये तो हमने अभी रिसेंटली पढ़ा था, पिछले वाले जो स्लाइड पे हमने देखा था, तो ये तो आप कह सकते हो कि करेक्ट है कि साइंटिफिक पैनल को लेकर के साइंटिफिक कमिटी बहुत सारी चीज़ें उसके पास में है, वो यहाँ पर harmonising working method of scientific panel, तो ये सही होगा। क्या पहला स्टेटमेंट सही है, providing opinion to the food authority on enforcement of act and regulation? ये गलत होगा, क्योंकि साइंटिफिक कमिटी का काम ये है कि साइंटिफिक मुद्दों पे आप बात अपनी राय दे सकते हो, जो इन्फोर्समेंट है और रेगुलेशन है उसको लेकर के इनका दायरा नहीं है। Make rules for implementation of act, तो रूल्स बनाने की पावर केवल और केवल सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। जब food safety standard act 2006 जब आप पढ़ते हो तो वहां पर सेक्शन नंबर 91 है एंड सेक्शन नंबर 92 है। सेक्शन नंबर 91 इंपावर करता है सेंट्रल गवर्नमेंट को रूल्स बनाने के लिए, तो रूल्स कौन बना सकता है? सेंट्रल गवर्नमेंट बना सकती है। 92 इंपावर करता है रेगुलेशन को बनाने के लिए, तो रेगुलेशन कौन बना सकता है? रेगुलेशन बना सकता है FSSAI. तो FSSAI रेगुलेशन बना सकता है। अब FSSAI का एक पार्ट है साइंटिफिक कमेटी, तो साइंटिफिक कमेटी रेगुलेशन नहीं बना सकती, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन नंबर जो सी है ये हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो वही यहाँ पर यह बात बोली गई है। अब यहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी और डिटेल में आप समझ लो कि जो साइंटिफिक कमिटी होता है, the scientific committee shall be responsible for the general coordination, already हमने पीछे देखा था। Scientific committee shall provide opinion on the multi sectoral issue, पीछे जो हमने देखा था वही यहाँ पर एक्सप्लेनेशन दिया गया। क्वेश्चन नंबर नाइन देखो हमारे सामने आता है। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारे सामने आता है कि which of the following are the function of scientific committee. अब नीचे दिए गए जो हैं क्वेश्चंस उनमें से फंक्शन ऑफ साइंटिफिक कमिटी हमें यहाँ पर बताना है। पहला है identification of new risk associated with metallic contaminants residues of veterinary drug. Option number पहला ये कह रहा है कि आइडेंटिटी आइडेंटिफिकेशन ऑफ न्यू रिस्क, जो नए नए रिस्क होते हैं ना, कभी कभी क्या होता है कि हमें नहीं पता होता, जब मार्केट में कोई फूड आता है धीरे धीरे चीज़ें आती है, ग्राउंड लेवल पे हमें पता चलता है कि इसकी वजह से ये पर्टिकुलर डिजीज़ हो रही है, इसकी वजह से हेल्थ रिस्क हमें देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर identification of new risk associated with the metallic contaminants और रेसिड्यूज ऑफ जो वेटनरी ड्रग्स होते हैं उनको यहाँ पर आइडेंटिफाई करना होता है। दूसरा ऑप्शन दिया गया है provides opinion on cross industry and sectoral issues. उसके बाद में provides consistent opinion to the food authority while harmonising working method of the scientific panel. तो देखो पहला भी सही है क्योंकि एक तरीके से ये पूरी की पूरी के साइंटिफिक कमेटी का ही काम है कि जो भी रिस्क है उसको आइडेंटिफाई करना।
ओपिनियन ऑन क्रॉस इंडस्ट्री और जो सेक्टोरल इश्यूज हैं वो भी हमारा करेक्ट होगा। थर्ड वाला तो करेक्ट है ही, इसको देखते हैं, ऑल ऑफ द अबव हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ऑल ऑफ द अबव जो है वो हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो जो भी हमने इश्यूज पीछे देखे उन सभी पे साइंटिफिक कमेटी जो है वो अपना काम करती है। तो साइंटिफिक कमेटी वाला टॉपिक बिल्कुल छोड़ करके मत जाना, scientific committee and scientific panel classes में हमने बहुत डिटेल में पढ़ा हुआ है इन सारी चीज़ों को। बट यहाँ पर अगर आपको चीज़ें समझ में नहीं आ रही, इसका मतलब आपने बिल्कुल भी अभी तक नहीं पढ़ा है। तो पहले अपने बेसिक्स क्लियर करिए, उसके बाद में चीज़ें आपको समझ में आएंगी। ये क्वेश्चन थोड़ा सा परेशान किया था, पेपर में डाल दिया था पिछली बार असिस्टेंट में। क्वेश्चन है हमारे सामने कि what is the frequency of audit for confectionery with 51 to 80% audit score. Options हैं once in 12 month, once in 6 month, once in 8 month, once in 4 month, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या बताना है, पहली बात तो यहाँ पर पूछा गया है frequency of audit. Frequency of audit का मतलब ये है कि साल में किसी ऑडिट को दो बार कराना है तो दो दो इसकी फ्रीक्वेंसी हो जाएगी, तीन बार कराना है तीन इसकी फ्रीक्वेंसी हो जाएगी, छः बार कराना, सात बार कराना, कितनी बार कराना है तो उसको हम यहाँ पर फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। ऑडिट क्या होता है? ऑडिट एक इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन होता है रिकॉर्ड्स का, प्रेमाइसिस का, उसको हम अभी और देखेंगे आगे। तो वहाँ पर क्या होता है कि एक थर्ड पार्टी ऑडिट्स होता है, एक यहाँ पर प्राइमरी सेकेंडरी ऑडिट, ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है। तो ऑडिट एक तरीके से क्या होता है, किसी हम थर्ड पार्टी को बुलाते हैं और वो हमारे यहाँ पर आकर के पूरा का पूरा इंस्पेक्शन करते हैं, चेक करते हैं, हमारे अकाउंट्स चेक करते हैं, हमारे हाइजीन प्रैक्टिसेस जो हम मेंटेन कर रहे हैं उनको चेक करते हैं, फूड को बनाने में जो भी पैरामीटर्स होते हैं, जो भी प्रोसेस हमें यूज़ करना है, जो भी स्टैंडर्ड्स वगैरह हमें यूज़ करने होते हैं उनको हम फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, तो वो सब क्या होता है, वो सब ऑडिट में आता है, उसको चेक करना। तो हमारा यहाँ पर आंसर क्या होगा, आंसर हमारा देखो ये होगा वंस इन ट्वेल्व मंथ, यानी कि एक साल में एक बार इस स्कोर के साथ में। अब इससे रिलेटेड कुछ और क्वेश्चन भी आगे बन सकता है, उसको मैं अभी आपको और डिटेल में समझाते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपने समझ लिया इसका आंसर क्या होगा। देखो ऑडिट होता क्या है, ऑलरेडी हमने यूट्यूब पे एक वीडियो डाला हुआ है, उससे बेटर वीडियो पूरे यूट्यूब पे नहीं है, ठीक है। आप सर्च करोगे third party audit by Swa Education, आपको डिटेल में मिल जाएगा, आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएंगी। एंड ऑडिट क्या होता है, usually defined as the systematic और इंडिपेंडेंट और डॉक्यूमेंटेड प्रोसेस होता है। पहली बात तो ये सिस्टमैटिक होता है, ऐसा नहीं कि अपनी मर्जी से कैसे भी ऑडिट कर लिया, उसका एक प्रॉपर पैरामीटर होता है जिसको फॉलो करना है होता है। साथ ही साथ ये इंडिपेंडेंट होता है। इंडिपेंडेंट का मतलब यहाँ पर यह है किसी भी तरीके का इंटरफेरेंस नहीं होता है किसी अदर का, ठीक है। डॉक्यूमेंटेड प्रोसेस का मतलब यहाँ पर यह है कि प्रॉपर इसका रिकॉर्ड मेंटेन किया जाता है, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स भी चेक होते हैं, साथ में जो भी प्रोसेस और जो भी प्रैक्टिसेस वो फॉलो कर रहा है फूड बिजनेस ऑपरेटर हाइजीन को मेंटेन करने के लिए, उसका भी प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन कर दिया किया जाता है। तो ये एक डॉक्यूमेंटेड प्रोसेस होता है, ठीक है।
फूड सेफ्टी ऑडिट क्या होता है? देखो फूड सेफ्टी ऑडिट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये भी systematic and functionally independent examination होता है of the sanitary and hygiene compliance as per schedule number four food safety measures based on the HACCP and other standards. जैसे कि यहाँ पर देखोगे product standard adopted by the food business operator to meet the regulatory requirement. जब आप फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड रेगुलेशन 2011 पढ़ोगे, उसका जब आप लाइसेंसिंग एंड रजिस्ट्रेशन पढ़ोगे, लाइसेंसिंग एंड रजिस्ट्रेशन वाला जब आप पढ़ोगे तो वहां पर जब आप जाओगे तो वहां पर आपको शेड्यूल नंबर फोर में, शेड्यूल नंबर फोर में जब आप जाओगे तो वहां पर आपको क्या देखने को मिलेगा, वहां पर आपको हाइजीन एंड सैनिटरी प्रैक्टिसेस और हाइजीन के बारे में देखने को मिलेगा, क्या क्या प्रैक्टिसेस हैं जो फॉलो करनी होती हैं, तो उसको चेक करना होता है। तो फूड सेफ्टी ऑडिट में उन्हीं को चेक किया जाता है, उनका प्रॉपर इंस्पेक्शन किया जाता है कि जो हमारे लॉ में जो चीज़ें लिखी हैं ग्राउंड लेवल पे फूड बिजनेस ऑपरेटर उनको फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो ये चीज़ हमें कैसे पता चलती है, हम ऑडिट कराते हैं तब हमें ऑडिट में पता चलता है, ठीक है। उसके बाद में देखो क्वेश्चन कहाँ से आया था वो मैं आपको समझा देता हूँ। एक क्वेश्चन आया था जिसको लेकर के बहुत सारे परेशान रहते हैं, तो हमारा क्वेश्चन आया था कन्फेक्शनरी को लेकर के। यहाँ पर तीन बातें आप ध्यान रखना, ऑडिट की फ्रिक्वेंसी जैसे मिनिमम छः महीने है, ठीक है, उसके बाद में बारह महीने है, नौ महीने भी है और अट्ठारह महीने भी है। अगर आपको तीन महीने चार महीने ऐसा कुछ दिख रहा है तो पहले क्रॉस कर दो। अगर आपको छः मंथ नौ महीने बारह महीने अट्ठारह महीने दिख रहा है तो वहाँ पर थोड़ा सा आपको लॉजिक लगाना है। तो सबसे पहली बात चीज़ ऐसी है कि जो चीज़ें बहुत ज़्यादा ख़राब होने वाली होती है, जैसे कि मिल्क हो गया, मिल्क से बने प्रोडक्ट्स होते हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा हाइजीन मेंटेन करना होता है, वहाँ पर क्या होती हैं चीज़ें, वहाँ पर आप देखोगे कि मतलब एक साल से ज़्यादा आपको वहाँ पर ऑडिट का टाइम नहीं देखने को मिलेगा। बट कहीं कहीं पे जैसे 18 मंथ देखने को मिलता है तो वहाँ पर इतना ज़्यादा चीज़ें वो ख़राब नहीं होती, मतलब बहुत ज़्यादा इतना ज़्यादा पेरिशेबल नहीं होती। इससे आप थोड़ा बहुत याद रख सकते हो। जैसे सबसे पहला हमारा डेयरी प्रोडक्ट्स हो गया। डेयरी प्रोडक्ट्स को लेकर के देखो, अगर यहाँ पर सबसे पहले देखो यहाँ पर प्रोडक्ट आईडी दी है, ये वन टू थ्री फोर ये है, ये क्या है, ये प्रोडक्ट आईडी यानी कि प्रोडक्ट की कैटेगरी है। जब हम फूड को डिवाइड करते हैं, फूड को आज के टाइम पे टोटल 17 या 18 कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, वही नंबर्स यहाँ पर दिए गए हैं वन टू थ्री फोर। अब ये जो वन टू थ्री फोर पढ़े ये कोई सीरियल नंबर नहीं है, आप ऐसा नहीं कर सकते हो कि दो नंबर पे किसी और को रख दिया, तीन नंबर पे किसी और को रख दिया, ठीक है। ये प्रॉपर कैटेगरी डिवाइड करी गई है for the purpose of licensing, तो उसी के अकॉर्डिंग कैटेगरी नंबर वन में डेयरी प्रोडक्ट्स वगैरह हैं। इसमें अगर आप देखोगे स्कोर नंबर 81 से 100 परसेंट जाते हैं तो यहाँ पर हमें 12 मंथ के साथ में ऑडिट फ्रिक्वेंसी होगी। इसके साथ में स्कोर अगर 51 से 80 के बीच में अगर देखते हैं तो वहाँ पर 9 मंथ का, अगर यहाँ पर 50 तक या फिर 50 से नीचे अगर आप देखोगे स्कोर तो वहाँ पर वंस इन सिक्स मंथ। तो कहने का मतलब है ऑडिट अगर यहाँ पर हो रहा है, अगर ऑडिट साल में एक बार हो रहा है तो उस केस में जो अगर आप यहाँ पर देखोगे कि जो ऑडिट स्कोर एक दिया जाता है हंड्रेड में, तो वो आपका इक्यासी से हंड्रेड के बीच में होना चाहिए। अगर नाइन मंथ में हो रहा है तो यहाँ पर इक्यावन से अस्सी के बीच में होना चाहिए। अगर वहाँ पर सिक्स मंथ में हो रहा है तो पचास से नीचे भी होगा तो चलेगा, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन जो आया था वो कन्फेक्शनरी से आया था, तो बाकी के सारे के आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, जिससे एक बार सबको देख लेना, जिससे आपको प्रॉब्लम ना हो समझने में। ऐसे ही आगे आप देखोगे यहाँ पर और दिए गए हैं, तो टोटल यहाँ पर सेवनटीन कैटेगरीज हैं जिसमें डिवाइड कर दिया गया है, जिससे लाइसेंस के टाइम पे मुश्किलें ना हो। जैसे किसी को पता है कि वो कैटेगरी नंबर टेन का जो बिजनेस कर रहा है, तो कैटेगरी नंबर टेन से पता चल जाएगा कि वो एग और एग प्रोडक्ट्स का बिजनेस कर रहा है। तो ऐसे करके उनको लेकर के यहाँ पर ऑडिट्स वगैरह के बारे में मेंशन किया गया। लास्ट में हमारा आता है नाइन्टी नाइन। ये नाइन्टी नाइन जो है ये गलत नहीं है, नाइन्टी नाइन यहाँ पर सिक्सटीन तक वन टू थ्री फोर फाइव six करके है। लास्ट वाली जो कैटेगरी है सेवनटीन नंबर, वो कैटेगरी नंबर नाइन्टी नाइन है। तो कैटेगरी नंबर नाइन्टी नाइन जो है उसमें सब्सटेंसेस एडेड टू फूड आता है, ठीक है। तो ये बात आप ध्यान रखना, तो ये मत समझना कि यहाँ पर सेवनटीन होना चाहिए था और ये गलत हो गया है। I hope आपको ये चीज़ें समझ में आई। इसका भी आप एक स्क्रीनशॉट ले लो, तो यहाँ से समझने लायक कुछ ऐसा नहीं है, बट यहाँ से डायरेक्ट अगर क्वेश्चन आएगा, एक आ चुका है, अगर आगे आएगा तो आप इसमें से कर पाओगे, ठीक है। याद तो आपको ही रखना पड़ेगा। कुछ क्वेश्चंस आपको असिस्टेंट में आगे आने वाले टाइम पे आउट ऑफ सिलेबस देखने को मिलेंगे, तो उनके पीछे परेशान मत हो। सारे रेगुलेशंस को पढ़ने की कोशिश भी मत करना, अदरवाइज जो आपका स्कोर बनना भी होगा वो भी नहीं बनेगा। क्या प्रॉब्लम है? क्योंकि रेगुलेशंस में सारे रेगुलेशंस के पेजेस को अगर आप ऐड करते हो, अगर आपको जस्ट फॉर्मेलिटी करनी है तो कोई मतलब नहीं है, अगर आप बहुत डीप में पढ़ोगे भी तो कोई ज़रूरी नहीं है पेपर के टाइम पे आप उन क्वेश्चंस को कर पाओ। तो ध्यान रहे रेगुलेशंस को ज़्यादा समय नहीं देना है। Food safety standard act two thousand six पढ़ना है, FSSAI पूरा डिटेल में पढ़ना है, FSSAI की वेबसाइट को अच्छे से पढ़ अच्छे से पढ़ना है, बाकी जो चीज़ें आपको पढ़ाई गई हैं उनको अच्छे से पढ़ना है। इस क्लास का आप मुझे फीडबैक देना। बाकी देखो अगर आप वीडियोस लेक्चर वगैरह कुछ लेना चाहते हो तो आप Swa Education App डाउनलोड करो, वेबसाइट पे विजिट करो, वहाँ से आपको ये सारी क्लासेस वगैरह डिटेल में मिल जाएंगी। तब तक के लिए thank you, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, कुछ और नेक्स्ट एमसीक्यू हम डिस्कस करेंगे, ठीक है।